दोस्तों आज है संडे और आज फिर मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक नया संडे कमेंट बॉक्स जिसमें मैं आपके कुछ कमेंट्स का रिपलाई देता हूँ तो आप भी इस संडे कमेंट वाक्स का हिस्सा बन सकते हैं और किसी वीडियो के कमेंट वाक्स में जाकर अपना पूँछ सकते हैं यूनिक सवाल और वैसे मैं हर संडे राट दस बजे लाइव आता हूं तो उसमें भी आप लाइव जुड़कर हमसे पूँश सकते हैं अपना कोई यूनिक सवाल तो दोस्तो मैं हूँ लीला सिंग और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अलाइमेंट गुरू तो हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको गाड़ी से समधित नहीं जानकारियों की वीडियो मिल सके तो आएए दोस्तों सुरू करते हैं आज का पहला कमेंट और आज का सबसे पहला कमेंट दिखने वाले हैं जीतिंद्र मालविय और यह लिखते हैं सर मेरी गाड़ी के चारो ही टायर घिस रहे हैं क्या समस्या है बताइए दोस्तों नॉर्मली गाड़ी के चारो टायर ही घि घिश जाते हैं और उनकी कुछ वचिये होती है तो सबसे पहली वजय होती है कि गाड़ी में आगे वील अलानों थिश्जये होता है और लाख कि खराब हो जाता है तो भूद्र से घिश जाता है दूसरा वज़े होता है आगे स्टेरिंग है ब्रेकिंग सिस्टम है और आपका इंजिन का भी लोड आगे ही ज्यादा रहता है तो इस हिसाब से आगे का टायर कुछ जल्दी घिश जाता है इसके लाबा अगर आपकी गाड़ी रियर वील ट्रायव है तो पीछे का टायर भी गिस्ता है लेकिन आगे के मुकाबले कुछ कम गिस्ता है और अगर आपकी गाड़ी की पीच़े भी अलाइमेंट की प्रीजमेंट है तो अगर पीछे की जो लाइमेंट खराब है तब इन पीछे से घिस सकता है तो इस तरह से गाड़ी के चारी टाइब अलग-अलग तरीके से अलग-अलग डोड के साब से घिसते हैं और उनको तो एक्वल घिसे उसके लिए हमें गाड़ी की वील एलाइमेंट, बैलेंसिंग और टार रोटिशन की जरूरत पड़ती है तो अगर आपकी गाड़ी के चारो टार वराबर घिस रहे हैं तो ये एक अच्छी बात है वैसे आगे के टार जल्दी घिस जाता है और आगे के टार हम रोटेट करके पीछे कर देते हैं और फिर पीछे के आगे कर देते हैं जिससे टार की हमें पूरी लाइफ मिल सके तो अगर आपकी गाड़ी के टैर जल्दी घिस रहे हैं तो अपनी गाड़ी की भील अलाइमेंट बैलेंसिंग और टैर रोटेशन करवाएं और साथ में ये करवाने से पहले अपने गाड़ी का सस्पेंशन जरूर चेक करवाएं सस्पेंशन ठीक होना बहुत जरूरी है तभी अलाइमेंट बैलेंसिंग अपना सही काम करता है और अगला कमेंट लिखने वाले हैं मानस घोष और ये लिखते हैं ट्यूब वाले टैर को ट्यूबलेस टैर के रिम्में बिदावट ट्यूब के लगाने से कोई प्रोब्लम हो सकती है प्लीज बताईए तो घोज जी वैसे टीब वाले टैर को ट्यूबलेस बनाकर ट्यूबलेस वाले जिम्में डाल सकते हैं वैसे कोई प्रॉबलम नहीं है लेकिन ऐसा करना पुछित नहीं होता है क्योंकि जो tubeless tire की quality होती है वो उसी साफ से बढ़ा जाती है जिससे वो pressure को maintain करके रख सके tubeless tire में एक layer बोटायल जो material होता है ट्यूब का उसकी अरक से डाली जाती है जिससे उसकी strength और बढ़ जाती है pressure को maintain करने की वहीं अगर tube वाले tire में जब हम हवा बढ़ती है तो हवा जो जाती है वो tube में रहती है और उसको support करता है tire यानि tire और tube double layer हो जाती है और उससे उसकी strength और बढ़ जाती है उसको pressure को सहनी की छमता और बढ़ जाती है तो खाली tube वाले tire को अगर tubeless बनाय जाए तो थोड़ा सा risk की रहता है और ऐसे chances में कई वार tire फट भी जाते हैं ज्यादा heat होकर तो ऐसा नहीं करना चाहिए वैसे वैसे कोई problem नहीं होती है तो दोस्तों आज के ये कुछ comment थे जिसका मैंने reply दिया तो ये हमारा program comment box आपको कैसा लगा comment करके जरूर बताएं और अगर अच्छा लगा तो चैनल को subscribe करें और bell icon को भी press करें वीडियो को like करें शेयर करें करें करें